शुरू होगी पुनश्च साढ़े साती, फिर भी होगी बड़ी उन्नति। नमस्कार, मैं astroguruma dr jyotijoshi आप सभी का स्वागत करती हूँ। हम समय समय पर ग्रहों के गोचर का, राशि परिवर्तन का अध्ययन करते रहते हैं। उस अनुसार अभी हम शनि महाराज के राशि परिवर्तन का अध्ययन कर रहे हैं। 12 जुलाई को शनि महाराज वक्री अवस्था में पीछे की राशि अर्थात मकर राशि में प्रवेश करेंगे। उनके इस राशि परिवर्तन के प्रभाव को हम राशि के अनुसार समझ रहे हैं। आज हम धनु राशि पर होने वाले प्रभाव का विश्लेषण करेंगे। साथ ही वीडियो के अंत में इस अवधि में करने वाले विशेष उपाय मैं आपको बताऊंगी, इसीलिए वीडियो अंत तक देखें। शनि महाराज का यह राशि परिवर्तन या उनके प्रभाव को समझने से पहले हमें कुछ चीज़ें विशेष रूप से समझनी होगी। ग्रह वक्री होने का अर्थ क्या होता है, कई लोगों को ज्ञात नहीं होगा। उसमें शनि महाराज के संदर्भ में विभिन्न प्रकार की भ्रांतियां हमारे समाज में फैली हुई है। जब वे वक्री अवस्था में होते हैं तब उन भ्रांतियों में वृद्धि होती है। वह वृद्धि अज्ञान के कारण भी होती है। इसीलिए सबसे पहले एक बात समझ ले कि शनि महाराज विश्व के न्यायाधीश है, उचित करने वाले, उचित परिश्रम करने वाले, सभी अच्छा व्यवहार करने वाले व्यक्ति को वे कभी भी परेशान नहीं करते। वास्तव में शनि महाराज जब देते हैं तो दोनों हाथों से भरपूर देते हैं। साढ़े साती में भी जातक की बड़ी उन्नति हो सकती है। उसके लिए एक शर्त केवल इतनी है कि आप न्यायपूर्ण व्यवहार करें, अपने कर्म उचित रखें, क्योंकि शनि महाराज मूल रूप से न्यायाधीश है। प्राकृतिक कुंडली जब हम देखते हैं तो उसमें वे कर्म एवं लाभ इन दो महत्वपूर्ण स्थानों के अधिपति हैं। अर्थात वे अपने कर्मों पर ध्यान रखते हैं और उस अनुसार अपने लाभ पर भी उनका ध्यान होता है। उसीलिए इसीलिए उन्हें कर्म फलदाता कहा जाता है। तो सबसे पहले शनि इस विषय का भय मन से निकाल दे। शनि महाराज हर वर्ष 141 दिनों के लिए वक्री अवस्था में होते हैं, अर्थात 365 दिनों का एक वर्ष, तो उसमें से 141 दिन वे सदैव वक्री अवस्था में रहते हैं।
इसमें दो चार दिन कम अधिक हो सकते हैं। हम प्रतिशत के अनुसार हिसाब करें तो वर्ष के 30 से 35 प्रतिशत दिनों में वे वक्री रहते हैं, इसीलिए इसे एक सामान्य घटना कहा जा सकता है। इसीलिए उसके प्रति भय रखने का कोई कारण नहीं, लेकिन वक्री होने के कारण प्रभाव दिशा में बदलाव होता है। ग्रह जब पृथ्वी के अधिक समीप आता है तो अधिक कार्यान्वित होकर कार्य करता है। कार्य करने के लिए उसे अधिक बल प्राप्त होता है। उस बल को ज्योतिष में चेष्टा बल ऐसा नाम दिया गया है। उस अनुसार अभी शनि महाराज का चेष्टा बल बढ़ने वाला है। उसका सभी राशियों पर क्या प्रभाव होगा इसे हम समझते हैं। धनु राशि की दृष्टि से विचार करें तो गत कुछ वर्षों में आपको शनि महाराज के साढ़े साती से बड़ी परेशानी हुई है। उस अवधि में आपके राशि स्वामी गुरु महाराज का भ्रमण भी विपरीत होने के कारण धनु जातक लगातार संघर्ष का सामना कर रहे थे। अभी कुछ दिन पहले आपके साढ़े साती खत्म हुई, जिससे आपको थोड़ी राहत मिली होगी, लेकिन अब शनि महाराज पुनश्च आपके द्वितीय स्थान में प्रवेश करने वाले हैं, वह भी वक्री अवस्था में। शनि महाराज अब कुंभ राशि में अर्थात आपके परिश्रम के स्थान में विराजमान है। 12 जुलाई को वे राशि परिवर्तन कर पुनश्च मकर राशि अर्थात आपके द्वितीय स्थान में प्रवेश करेंगे। द्वितीय स्थान अर्थात परिवार के स्थान में प्रवेश करने वाले शनि महाराज कहीं न कहीं आपके परिवार की सुख शांति को भंग कर सकते हैं, लेकिन उनके कुछ शुभ परिणाम भी हैं। धनु राशि के लिए साढ़े साती के प्रथम दो चरणों में जितनी परेशानी होती है उतनी तीसरे चरण में नहीं होती, क्योंकि वहाँ मकर राशि होती है जो शनि महाराज की स्वराशि है। साथ ही धनु राशि के स्वामी गुरु महाराज है। धनु राशि के जातक जीवन में अपनी जिम्मेदारियों को बड़ा महत्व देते हैं।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
सभी जिम्मेदारियों को पूरी ईमानदारी से पूर्ण करना आपका मूल स्वभाव है। यह बात शनि महाराज को अत्यधिक प्रिय होती है, इसीलिए वे धनु राशि को अंतिम चरण में अधिक परेशानी नहीं देते। अब वे वक्री होकर आपके परिवार स्थान में प्रवेश करेंगे, जिससे आपको अचानक अप्रत्याशित रूप से धन लाभ हो सकता है। जिन जातकों का पारिवारिक प्रॉपर्टी से संबंधित कोई प्रश्न प्रलंबित हो, वह इस अवधि में छूट सकता है। साथ ही धन लाभ के विभिन्न अवसर आपके लिए निर्माण होंगे, लेकिन परिवार में थोड़ी अशांति बनी रहेगी।
इस बात को आपने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए ताकि परिवार में सुख शांति बनाए रखने के लिए आप उचित प्रयास कर सकें। एक और महत्वपूर्ण परिणाम है कि आपका अपनी वाणी पर नियंत्रण नहीं रहेगा। सामान्य रूप से आप अत्यंत सोच समझकर बोलने वाले अप्रत्याशित रूप से भरा बुला बोल जाएंगे, जिसका आपको बाद में पश्चाताप भी होगा, लेकिन उस दृष्टि से आपको सावधान रहना होगा। जैसा हमें पता है कि शनि महाराज को तृतीय, सप्तम और दशम ऐसी कुल तीन दृष्टियां होती है। स्थान के साथ ही उनकी दृष्टि भी महत्वपूर्ण मानी जाती है, क्योंकि उनकी दृष्टि का जातक पर बड़ा प्रभाव पड़ता है। उस अनुसार द्वितीय स्थान के शनि महाराज की तृतीय दृष्टि आपके चतुर्थ स्थान पर होगी। वह गुरु महाराज की मीन राशि है। अभी स्वयं गुरु महाराज वहाँ विराजमान है। महत्वपूर्ण बात है कि गुरु महाराज वहाँ हंस राजयोग की निर्मित कर रहे हैं। गुरु और शनि में समत्व का रिश्ता है, इसीलिए शनि महाराज की इस दृष्टि का आप पर अधिक दुष्प्रभाव नहीं होगा। लेकिन हंस राजयोग के जो शुभ प्रभाव आपको प्राप्त हो रहे हैं उसमें कहीं न कहीं थोड़ी कमी आ सकती है। फिर भी गुरु महाराज आपको शुभ प्रभाव अवश्य प्रदान करेंगे, क्योंकि वे आपके राशि स्वामी भी है। द्वितीय स्थान के शनि महाराज की सप्तम दृष्टि आपके अष्टम स्थान पर होगी। कुंडली के अष्टम स्थान को बाधाएं, कठिनाइयाँ और संघर्ष का स्थान माना जाता है। साथ ही अप्रत्याशित रूप से प्राप्त होने वाला धन भी वहीं से देखा जाता है। उस अनुसार शनि महाराज के इस दृष्टि से अचानक धन लाभ के अवसर निर्माण होना, ससुराल से लाभ होना, इस प्रकार के लाभ आपको प्राप्त हो सकते हैं। लेकिन वहाँ शनि महाराज के शत्रु की अर्थात चंद्रमा की कर्क राशि आती है, जिस कारण ससुराल से अकारण ही आपको परेशानी होने की संभावना को नकारा नहीं जाएगा। विवाद बढ़ना, पारिवारिक एकता भंग होना, ऐसे प्रकार हो सकते हैं। इसीलिए पारिवारिक सुख शांति को कितना बनाए रखते हैं यह पूर्ण रूप से आप पर निर्भर रहेगा। द्वितीय स्थान के शनि महाराज की दशम दृष्टि आपके लाभ स्थान पर होगी। आपके लाभ स्थान में केतु महाराज विराजमान है। केतु और शनि दोनों मित्र ग्रह माने जाते हैं। साथ ही वहाँ शुक्र की तुला राशि आती है। तुला राशि में शनि महाराज उच्च अवस्था को प्राप्त होते हैं, जिस कारण इस स्थान पर पड़ने वाली शनि महाराज की दृष्टि महत्वपूर्ण रहेगी।
एक और महत्वपूर्ण बात है कि शनि महाराज धन स्थान में विराजमान होकर लाभ स्थान पर दृष्टि डालेंगे। कुंडली में आर्थिक स्थिति को देखने के लिए दो स्थान महत्वपूर्ण होते हैं, एक है धन स्थान और दूसरा लाभ स्थान। यहाँ शनि महाराज धन स्थान में विराजमान होकर लाभ स्थान पर दृष्टि डालेंगे, जिससे आपके लिए आर्थिक लाभ के विभिन्न अवसर निर्माण होंगे। विशेष रूप से ग्रह जब वक्री अवस्था में पीछे आता है, तब उसकी भावना यह होती है कि गत काल में हमने धनु राशि को उचित धन लाभ नहीं दिया, अब वह देना चाहिए, अपना कार्य पूर्ण करना चाहिए। इस उद्देश्य से वे आपके धन स्थान में प्रवेश करेंगे। जनवरी 2023 तक वे वही विराजमान रहेंगे। उसके बाद पुनश्च आपके तृतीय स्थान में शनि महाराज प्रवेश करेंगे और उपचय स्थान होने के कारण शनि महाराज वहाँ शुभ फल प्रदान करते हैं। आने वाले तीन वर्ष आपके लिए लाभकारी सिद्ध होंगे। ज्योतिष में कई छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। उस अनुसार धनु राशि के लिए उपायों की दृष्टि से विचार करें तो शनि महाराज के इस गोचर काल में धनु जातकों ने काले कुत्ते को बिस्किट खिलाने चाहिए। यह छोटा सा उपाय आप बड़ी सरलता से कर सकते हैं। इस प्रकार शनि परिवर्तन के मेष से लेकर मीन राशि तक होने वाले प्रभाव समझने के लिए हमने बारह वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।